हेलो एवरीवन, UPSC 2021 का जो एग्जामिनेशन होने वाला है प्री का, वो 27 जून 2021 को डिसाइडेड है और उसके अंदर Geography के मैपिंग सेक्शन को हम लोग कवर करेंगे। ये न केवल Geography के बल्कि इंटरनेशनल रिलेशन या जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसके पर्सपेक्टिव से भी इम्पोर्टेंट होगा। इसके अंदर हम लोग जो जो पोर्शन, जो जो कंट्री, जो जो ऑर्गेनाइजेशन न्यूज़ में रहा है वेरियस रीजन्स की वजह से, उनको कवर करेंगे थ्रू मैप्स, ताकि आपकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो। इनके अलावा इसके बाद सेकंड पार्ट कब आएगा ये आप लोगों के रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप चाहेंगे कि सेकंड पार्ट आए तो इसका डेफिनेटली सेकंड पार्ट आएगा। अगर कभी भी वर्ल्ड Geography को आपको अंडरस्टैंड करना है तो उसके लिए ज़रूरी क्या है कि आप लोगों को इक्वेटर को ऑब्जर्व करना सीखना पड़ेगा। ये जो बीच में एक लाइन दिख रही है, इस लाइन को अगर आप समझना सीख जाते हैं then the world geography is very important और वेरी ईजी फॉर you. यहाँ पर आप देखेंगे वेरियस कंट्रीज आपको देखने को मिलेगी। अगर आप लैटिन अमेरिकन कंट्रीज से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील, ब्राज़ील के बाद ब्राज़ील के बाद अगर आप जाएंगे तो अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर कई सारी अफ्रीकन कंट्रीज इसके अंदर इंक्लूड होती है, जैसे गेबोन है। कोई कंट्री छूट जाए तो नीचे कमेंट कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गेबोन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा इसको ज़्यादा जूम नहीं कर सकते। इसके बाद सेकंड कंट्री जो है गेबोन के बाद डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो के बीच में रिपब्लिक ऑफ कोंगो, दो कंट्री है ध्यान रखना, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है और एक है रिपब्लिक ऑफ कोंगो, दोनों अफ्रीकन कंट्री है। इसके बाद कौन सी कंट्री आएगी? इसके बाद यहाँ पर एक तो केनिया है, सोमालिया टच करेगा, नीचे आप देखेंगे ये वाला पार्ट, और यहाँ पर युगांडा, दो इंपॉर्टेंट कंट्री है। युगांडा वेरियस रीजंस की वजह से, चाहे पॉलिटिकल कुछ इश्यूज है उसकी वजह से भी न्यूज़ में है। ये वाला पार्ट हमेशा डिस्प्यूटेड रहता है, तो इसको लेकर ज़रूर कुछ ना कुछ क्वेश्चन हो सकता है ज्योग्राफिकली। और यहाँ पर विक्टोरिया लेक आपको दिखाई देगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है इसमें इक्वेटर पे कंट्री, अफ्रीकन कंट्रीज़ में। इसके अलावा बहुत सारी कंट्री हो सकती है, मैं नहीं कह रहा कि मैं सारी कंट्रीज़ यहाँ पर मेंशन कर रहा हूँ, मेन मेन जो होगी जैसे इंडोनेशिया हो गया, राइट, ये जो मेन मेन कंट्रीज है उनको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो इक्वेटर को अगर आप ऑब्जर्व करते हैं तो उसका बेनिफिट क्या होता है कि जैसे जो ट्रॉपिकल एरिया है या फॉरेस्ट का जो एरिया होता है उसको मैं ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और उसके बाद जो पोलर रीजन्स है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए इंपॉर्टेंट है, वेरियस साइक्लोन्स को अंडरस्टैंड करने के लिए इंपॉर्टेंट है, और इक्वेटर पर साइक्लोन क्यों नहीं फॉर्म होते, इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर करने के लिए ज़रूरी है कि हमें इक्वेटर को ऑब्जर्व करना पड़ेगा, ट्रेड विंड्स को समझना है, north pole, south pole, northern hemisphere, southern hemisphere, इस तरह के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, उनके लिए हमें प्रिपेयर रहना पड़ेगा। तो ये इक्वेटर की एक जस्ट डेफिनेशन थी, इस तरीके से मेजरली हम कंट्रीज़ को कवर कर सकते हैं। सबसे पहले जो मुझे लगता है जो सबसे इंपॉर्टेंट हो सकता है फिर से, वो है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप।
ठीक है, सबसे पहले इसमें टोटल अभी 16 कंट्री थे पहले, लेकिन भारत ने एग्जिट कर लिया है। जो रिले ऑर्गेनाइजेशन भारत से रिलेट करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसमें टोटल 15 कंट्रीज होंगी ये फिलहाल, क्योंकि भारत ने एग्जिट कर लिया है। आसियान की 10 कंट्रीज होंगी। म्यांमार, यहाँ पर आप देखेंगे पहली कंट्री ये न्यूज़ में, क्योंकि पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है वहाँ पर, जो पहले डेमोक्रेटिक तरीके से इलेक्टेड हुई थी, हालांकि वो प्रेसिडेंट नहीं थी, लेकिन उसके बाद मिलिट्री ने एक तरीके से फिर से पावर कैप्चर कर ली। इसके बाद लाओस है, थाईलैंड है, कंबोडिया, वियतनाम, और इसमें अगर आप देखेंगे अंडमान और निकोबार आइलैंड से कौन सा जो ये आइलैंड है इंडोनेशिया का आइलैंड टच करता है, इस तरह के सवाल भी पूछे जा सकते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन के लिए भी हमें रेडी रहना पड़ेगा। गल्फ ऑफ थाईलैंड, यूपीएससी कई तरह के क्वेश्चन पूछ सकता है। क्वेश्चन हो सकता है कैपिटल को नॉर्थ साउथ में अरेंज करना, इस तरह के सवाल हुए हैं। कौन सा आइलैंड टच करता है, मलक्का स्ट्रेट पर क्वेश्चन हुआ है, ठीक है। तो वेरियस क्वेश्चन जो है यूपीएससी पूछ सकता है। आपको स्ट्रेट, बे और गल्फ, इन तीनों में डिफरेंस पूछा जा सकता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इनके अलावा यहाँ पर वियतनाम, कंबोडिया, मलेशिया, सिंगापुर और इंडोनेशिया, फिलीपींस, और यहाँ पर जो है ये कुछ मेजर कंट्रीज है। बोर्नियो अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये बोर्नियो, ठीक है। इसके अलावा फिलीपींस और जो साउथ चाइना सी, ये वेरियस रीजन से न्यूज़ में रहता है, क्योंकि चाइना अपनी एक यहाँ पर ऑब्जर्वेटरी रखता है कि हम यहाँ पर प्रमुख है, या हमारी लीडरशिप को एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। एक आर्टिफिशियल लाइन बनाता है नाइन डैश लाइन के नाम से, पार्सल आइलैंड, स्पार्टली आइलैंड, इस तरह के आइलैंड जो है वो न्यूज़ में हैं। तो इसमें टेन आसियान के कंट्रीज होंगी, आसियान के दस कंट्री। इसके अलावा पांच कंट्री कौन सी होगी, चाइना, साउथ कोरिया, जापान, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। ये पंद्रह कंट्री टोटल होगी। याद रखिए रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के अंदर आसियान के अंदर टेन कंट्रीज होगी, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के अंदर टोटल पंद्रह कंट्रीज होगी, ASEAN plus China, South Korea, या कभी-कभी रिपब्लिक ऑफ कोरिया भी लिखा आ सकता है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, जापान, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ये इंपॉर्टेंट कंट्री है। इसके अलावा अगर East China Sea, East China, East Asia Summit, sorry East China Sea नहीं, ईस्ट एशिया समिट अगर वर्ड यूज़ किया जाता है तो उसमें अठारह कंट्रीज होगी, आसियान प्लस पाँच कंट्री जो as it is China, South Korea, Japan, Australia, New Zealand. इसके अलावा ईस्ट एशियन समिट में इंडिया भी होगा और यूएसए और रशिया, ये अठारह कंट्रीज टोटल हो जाएंगी किसमें, ईस्ट एशियन समिट के अंदर। ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, राइट। और ये एक रीजन है, ये जस्ट एक फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद सेकंड पार्ट इसका क्या आपका रिस्पॉन्स रहता है उसके बेसिस पर मैं करवाऊंगा। जो जो कंट्रीज न्यूज़ में रही है वेरियस रीजन्स की वजह से, या ज्योग्राफिकल जो जो एरिया न्यूज़ में है उन सबको कवर करेंगे। तो ये डिपेंड करेगा आपके रिस्पॉन्स के ऊपर, तो आपका रिस्पॉन्स जैसा होगा उसी के हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि सेकंड वीडियो आएगा या नहीं। थैंक यू, जय हिंद।